जो बोएगा वही पाएगा, तेरा किया आगे आएगा, जैसी करनी वैसी भरनी। दरअसल Congress के कुकर्मों की कहानी रह रह के उठती रहती है और इसी को लेकर आज एक बड़ा Suprime court का फैसला आया है। मैं जनवक्ता श्रीओम गौतम आपके सामने हूं Congress के इन काले चिट्ठों को खोलने के लिए। दरअसल जो 2017 में Ahmed patel ने Rajya Sabha का चुनाव जीतने का दावा किया था और जिसको लेके Congress पार्टी के प्रवक्ताओं ने याचिकाएं दायर की थी, इलेक्शन कमीशन में गए थे और वो उस पर तमाम विवाद हुए थे। उसी के तहत आज Suprime court ने एक याचिका जो दायर की थी बलवंत सिंह राजपूत की, जो याचिका थी, जो कि BJP के candidate थे, पहले वो Congress में थे, बाद में BJP में आ गए थे। BJP ने उन्हें Ahmed patel के खिलाफ Rajya Sabha के candidate के तौर पर उतारा था। दरअसल मामला ये था कि जो Ahmed patel को जीत के लिए 45 candidate के वोट चाहिए थे, जिसमें से 43 candidate Congress के पास थे, दो candidate जेडीयू के थे, एनसीपी के थे। ऐसे करके उनका आंकड़ा तो ऊपर था, लेकिन हुआ क्या था कि दो Congress के candidate ने इस इलेक्शन में भारतीय जनता पार्टी के candidate को वोट दिया था। Congress ने यह दावा किया था कि इस पूरे मामले में जिस तरीके से उन्होंने वोट देने के बाद उसको दिखाया था अमित शाह और स्मृति ईरानी को, उस वजह से इनके जो वोट हैं वो कैंसिल कर दिए जाएं। इस आधार पर बड़ा हंगामा हुआ, धरना भी हुआ, प्रदर्शन भी हुआ और इलेक्शन कमीशन ने उनके दोनों वोट को कैंसिल कर दिया। उससे हुआ क्या कि जो वोट के उस चुनाव में जीत के लिए Rajya Sabha का जो चुनाव जीतना था Ahmed patel को, री-इलेक्ट होना था, उसमें उन्हें 45 की जगह अब घटकर 44 सीटें, 44 विधायकों का जो समर्थन था वो उसकी जरूरत थी और वो पूरा हो गया। उसको लेकर उन्हें जीत जीता हुआ घोषित कर दिया। लेकिन उसके बाद में जो बलवंत सिंह राजपूत थे भारतीय जनता पार्टी के, उन्होंने इसको लेकर हाई कोर्ट में याचिका लगाई और हाई कोर्ट ने इस मामले की सुनवाई के लिए आगे कार्रवाई करना शुरू कर दिया। लेकिन Congress कहाँ मानने वाली है? Congress की तो ये रीति नीति रही है कि वो जैसे ही उन्हें लगता है कि वो किसी अदालत में घिर रहे हैं तो वो ऊपर की अदालत में चले जाते हैं और वो अपने पुराने संबंधों का हवाला देके, और उनके जो दो कई बड़े वकील हैं जिनमें से दो मेन थे, कपिल सिब्बल और अभिषेक मनु सिंघवी ने इस पूरे मामले की जो पैरवी की थी Suprime court में वो की। उस मामले को सुनते हुए प्रधान न्यायाधीश Ranjan gogoi और संजय किशन कौल की पीठ ने ये फैसला दिया कि जो भी प्राइमा फेसी इसमें एविडेंस दिख रहे हैं और बातें सामने आई हैं Suprime court के, उसके आधार पर ये जो याचिका इन्होंने लगाई है या अभी जो प्रेमा फेसी के जो एविडेंस आए हैं उसके आधार पर जो याचिका इन लोगों ने लगाई है Ahmed Patel की तरफ से, उसको खारिज किया जाता है और ये जो नीचे याचिका जो कार्रवाई चल रही है हाई कोर्ट के अंदर, हम उसको नहीं रोकेंगे। तो ये सीधे तौर पर एक बड़ा जोर का झटका है जो बड़ी धीरे से Ahmed Patel या कि कहिए कि उनकी जो स्वामिनी है Sonia Gandhi उनके लिए है, या जो उनके पुत्र हैं उनके जो वर्तमान अध्यक्ष हैं Rahul Gandhi के लिए है। और साथ ही साथ ये अभिषेक मनु सिंघवी और कपिल सिब्बल के लिए भी झटका है, जो कि इस देश की न्याय जो प्रणाली है या जो विधि व्यवस्था है उसको अपने हाथ की कठपुतली समझते हैं, अपने हाथ का खिलौना समझते हैं और उन्हें ये लगता है कि वो इसको जैसे चाहे उस तरीके से तोड़ मरोड़ सकते हैं। और उन्हें विश्वास ये था कि जो Ranjan gogoi, जिन्होंने पहले चेलमेश्वर के साथ में और दो जजों के साथ में उनके कहने पर प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी, शायद वो इनके पक्ष में फैसला दे देंगे, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। और हाई कोर्ट का जो निर्णय था हस्तक्षेप न करने का, उसी को Suprime court ने बरकरार रखा और कहा कि इस मामले की सुनवाई होना जरूरी है और होनी चाहिए। अब मामला क्या था कि इस माम जो पूरा याचिका थी वो बलवंत सिंह राजपूत ने ये आरोप लगाया था कि जिस तरीके से Congress पार्टी ने अपने सारे विधायकों को बंदी बनाकर नजरबंद करके बंगलोर में एक रिजॉर्ट के अंदर रखा था, जो डी के शिव कुमार वहाँ इनके नेता हैं, उनका काम ये होता है कि इस तरीके के जब भी मामले आते हैं तो वो कहीं के भी विधायकों को किडनैप कर लेते हैं और वो वहाँ रखते हैं, खिलाते पिलाते हैं, लेकिन उन्हें कहीं जाने आने नहीं देते हैं, जो कि फ्री इलेक्शन, जो फ्री एंड फेयर इलेक्शन की जो भावना है उसके कतई खिलाफ है। उसके साथ साथ बलवंत सिंह राजपूत की दलील ये भी है कि ये सीधे तौर पर रिश्वत क्यों न मानी जाए। भाई रिश्वत जरूरी नहीं कि वो एकदम से अब तभी दे दी जाए, लेकिन अगर उन लोगों को इस तरीके से कैप्चर करके रखा गया है, प्रभाव में रखा गया है, दबाव में रखा गया है, तो कहीं ना कहीं उन्हें लालच दिया गया है और उस लालच को पूरा करने की अवधि लंबी भी हो सकती है, एक महीने भी हो सकती है, दो महीने भी हो सकती है। तो इस आधार पर वो मामला अब चलेगा, जो कि सीधे तौर पर नैतिक रूप से Ahmed Patel और Sonia Gandhi, Rahul Gandhi की हार है। Ahmed Patel का नाम मिशेल ने जो अभी बयान दिया था कोर्ट में, जो बयान मिशेल के आ रहे हैं, उससे पहले जो इटालियन कोर्ट में मामला चला था तब भी Ahmed Patel का नाम आया था। दरअसल वहां पर भी एक जगह एपी और एक जगह पूरा Ahmed Patel लिखा हुआ है। तो Ahmed Patel के लिए ये दूसरा बड़ा झटका रहेगा कि एक तो उनका नाम अगस्ता वेस्टलैंड में Rahul Gandhi यानी कि सन ऑफ इटालियन लेडी और इटालियन लेडी उर्फ सिग्नोरा गांधी के साथ साथ यहाँ पर Ahmed Patel का नाम भी आ रहा है।
उस तरीके से अब देखा जाए तो ये सीधे तौर पर Sonia Gandhi के लिए जो धीरे धीरे कई झटके लगने लगे हैं। अब सोनिया और राहुल की मुश्किल ये है कि जो Ahmed Patel है वो उनका सबसे ज़्यादा विश्वस्त आदमी है, उसके ऊपर अगर कोई आँच आती है तो कहीं ना कहीं ये उनकी सीधे तौर पर हार जैसा दिखाई देगा। अब उसको वो कैसे लेते हैं, फिर उसके बाद जिस तरीके से Suprime court में इनके जो वकील थे जो बहुत ज़्यादा बड़बोले हैं, जो कई बार देश को गुमराह करने के में सबसे आगे रहते हैं, कपिल सिब्बल हों, Congress की तरफ से ये दोनों बड़े जो वकील इसमें मामले में पेश हुए थे, इन दोनों की भी बड़े ही कारनामे लोगों को सुनाई देते हैं। ये वही कपिल सिब्बल है जो कोयला घोटाले में और टू जी घोटाले में संसद में बड़े बड़े दावे करते थे कि इसमें जीरो लॉस हुआ है, लेकिन बाद में पूरे देश ने जाना समझा कि देश के खजाने का कितना बड़ा घाटा इन घोटालों से हुआ था। और दूसरे जो है अभिषेक मनु सिंघवी, ये अभी वापस लौटे हैं वनवास से, क्योंकि हुआ क्या था, महिला वकील को जज बनाने के नाम पर जिस तरीके से उसका शोषण करते हुए दिखाई दिए थे अर्धनग्न अवस्था में, उसके बाद Congress पार्टी ने इन्हें एक तरीके से वनवास में भेज दिया था, लेकिन अब उन्हें वापस बुला लिया गया है। और अब उनका काम यह है कि जब भी कोई मामला हो तो उसमें ये Suprime court में सेटिंग करके किसी तरीके से Congress पार्टी की, Rahul Gandhi की और Sonia Gandhi की इज्जत बचाने का काम करें। लेकिन इस मामले में लगता है कि इनकी किरकिरी हुई है और Ahmed Patel की इज्जत बचाने की बजाय अब वो उन्हें अदालत में ये साबित करना पड़ेगा कि जो लोग उन्होंने किडनैप करके या वहाँ से उठाकर बंगलोर शिफ्ट कर दिए थे वो रिश्वत का मामला नहीं था, वो दबाव का मामला नहीं था। अब वो ये सीधे तौर पर उन्हें ये अदालत के अंदर प्रूव करना पड़ेगा। तो यहाँ इसके साथ साथ दूसरी बात ये है कि जो इस तरीके के वकील हैं जो मखौल उड़ाते हैं भारतीय विधि व्यवस्था का, उसका जो मिसयूज करने के लिए जाने जाते हैं और जिनकी कोई नैतिक चरित्र नहीं है, क्योंकि ये वही कपिल सिब्बल हैं जिन्होंने राम मंदिर के मामले में जिस तरीके से इनकी भूमिका रही है, जिस तरीके से खलनायकी वाला पात्र इन्होंने अदा किया है, वो पूरे देश में निंदा उसकी हो रही है कि इन्होंने किस तरीके से उस मामले को लटकाने के लिए हिंट दी थी न्यायालय को कि इस मामले को 19 में सुना जाए, और ऐसा हुआ भी। तो कल से इसकी सुनवाई है, चार तारीख है कल, उसमें भी देखने को मिलेगा कि ये कपिल सिब्बल ये देश की भावनाओं के खिलाफ, लोगों की, करोड़ों लोगों की आस्था के खिलाफ किस तरीके से इस मामले को लटकाना चाहते हैं, किस तरीके से राम मंदिर के रास्ते में रोड़े अटका रहे हैं, और वो कहीं ना कहीं Rahul Gandhi और Sonia Gandhi की मर्जी से हो रहा है, इससे कोई इनकार नहीं कर सकता, क्योंकि Rahul Gandhi और Sonia Gandhi के ऊपर कई सारे जो मामले खुलकर आ रहे हैं तो उनकी जो छवि है वो देश विरोधी और देश के प्रति षड्यंत्रकारी की तरह बनती जा रही है, जैसा कि वो अभी राफेल मामले में कर रहे हैं कि वो चिल्लाते रहे हैं कि सब एच को बाहर कर दिया Modi गवर्नमेंट ने। लेकिन एचएएल के डायरेक्टर ने कहा कि हम तो उस ऑफसेट वाले मामले में हमारा बिजनेस से कोई लेना देना नहीं है। जबकि अगस्ता वेस्टलैंड में ये बात खुलकर सामने आ गई है कि वहां पर एचएएल को बाहर करने का काम अगर किसी ने किया था तो वो Sonia Gandhi के नेतृत्व में चलने वाली मनमोहन सिंह की कठपुतली सरकार ने किया था, जिसके कि Rahul Gandhi भी जिसको कंट्रोल किया करते थे, तो वो साजिश की थी Rahul Gandhi और Sonia Gandhi ने, और वहाँ एचएएल को हटाकर वहाँ पर टाटा को रख दिया गया था, जो कि एक प्राइवेट कंपनी थी। उसका बचाव, उसके सवाल अभी इस देश की मीडिया से कोई भी पत्रकार जो खुद को अपने को ईमानदार या निष्पक्ष होने का दावा करता है वो Rahul Gandhi से नहीं करता कि आप एचएएल के नाम पर Modi सरकार पर सवाल उठा रहे हैं, जबकि एचएएल की तरफ से ये स्पष्टीकरण आ गया है कि हमारा जो रोल था वो फ्लाई वे कंडीशन वाले हवाई जहाज़ों में कम्बेट जो जेट है उनमें नहीं था। उसके बावजूद आप झूठ बोल रहे हैं। लेकिन अगस्ता वेस्टलैंड मामले में आप पूरी तरीके से एचएएल को बाहर करने के दोषी हैं, इसको लेकर कोई सवाल नहीं पूछता है। तो ये बड़ी बात है कि किस तरीके से पेड मीडिया भी कहीं ना कहीं Congress को बचाने का, उसके लिए पक्ष में माहौल बनाने का और देश को गुमराह करने का काम कर रहा है, जिसके ऊपर भी कहीं ना कहीं Suprime court को या अन्य संस्थाओं को एक्शन लेने की ज़रूरत है। जय हिंद, जय भारत।